भाई वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक ज़रूरी सूचना देना चाहता हूँ। मैंने एक और यूट्यूब चैनल ओपन किया है। अगर आपको मुझसे कुछ पूछना है या कुछ जानकारी लेनी है तो उस चैनल को जाकर के सब्सक्राइब करें। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मैं उस चैनल पर लाइव आया करूँगा और आपसे सवाल पूछा करूँगा जो भी आप पूछना चाहते हो और उसके जवाब आपको डायरेक्टली दिया करूँगा। तो उस चैनल को जाकर के सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। दोस्तों, आज है हमारे poultry farm का ग्यारहवा दिन और आज की इस वीडियो में मैं आपको क्लियर कर दूंगा कि आपको कितनी जगह पर कितने मुर्गों को पालना है, क्योंकि मेरे पास बहुत सारे फार्मर भाइयों के कमेंट आ रहे थे, वो ये जानना चाह रहे हैं कि हमें एक हज़ार मुर्गे पालने हैं तो उनके लिए कितना बड़ा फार्म बनाना है, दो सौ मुर्गे पालने हैं तो उनके लिए कितना बड़ा फार्म बनाना है। तो भाई सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, एक मुर्गे के लिए आपको 1.5 square feet की जगह की ज़रूरत होती है। हिंदी में भी बता देता हूँ, एक दशमलव पाँच square feet की जगह पर एक मुर्गे को रखा जा सकता है। अगर आप एक हज़ार मुर्गों को पालना चाहते हो तो 1500 square feet की जगह आपके फार्म में होनी चाहिए। जैसा कि हमारा ये poultry farm है, इस तरह का आप शेड बना रहे हो तो आपको 30 फीट चौड़ा फार्म बनाना है और उसकी लंबाई 50 फीट रखनी है, तभी आप 1000 मुर्गों को पाल पाओगे। और भाई जो ये मैंने आपको 1.5 square feet की जगह के बारे में बताया है ना, ये गर्मियों के हिसाब से बताया है, क्योंकि गर्मियों में मुर्गे को ज़्यादा जगह की ज़रूरत होती है, तो इसलिए 1.5 square feet ज़्यादा से ज़्यादा उसके लिए काफ़ी रहती है। लेकिन अगर आप सर्दियों में पालोगे तो सर्दियों में आप 100-200 मुर्गे एक्स्ट्रा भी पाल सकते हो, क्योंकि सर्दियों में कम जगह की ज़रूरत होती है, तो इतने ही बड़े poultry farm में आप 1200 मुर्गे भी पाल पाओगे। तो आपको मैंने जैसे बताया, 30 फीट चौड़ाई रखनी है फार्म की, 50 फीट लंबाई अगर आप 1000 मुर्गे का फार्म बना रहे हो तो। तो इस हिसाब से अगर आप 2000 मुर्गों का बना रहे हो या 3000 का या 4000 का, तो आप अपने हिसाब से जगह को एडजस्ट कर सकते हो। बस ये आपको मैंने मिनिमम बता दिया है, इतना तो आपको रखना ही है, क्योंकि अगर आप इससे ज़्यादा छोटा poultry farm बनाओगे, उसमें हज़ार मुर्गे पालोगे, तो आपके मुर्गे ओवर क्राउडिंग की वजह से बीमार हो जाएंगे और बहुत सारे मुर्गे पलट करके मरेंगे या हीट स्ट्रोक आएंगे। गर्मियों में ख़ास तौर से ये समस्याएं आती हैं अगर आपके फार्म में सही से जगह नहीं होगी तो। और गर्मियों के मौसम में एक चीज़ तो ये रहती है कि जैसे धूप निकलती है या थोड़ी बहुत धूप की लाइट फार्म के अंदर आती है तो मुर्गे फार्म के सेंटर में जा कर के बैठने लगते हैं, जहाँ पर कि इनको ठंडक मिलती है। तो अगर आप ज़्यादा जगह पर इनको नहीं पालोगे, कम जगह होगी आपके फार्म में, तो वो मुर्गे जब सेंटर में जाएंगे तो आपके ड्रिंकर के नीचे जा कर के बैठेंगे और ज़्यादा इकट्ठे होकर के बैठेंगे। और गर्मियों में ज़्यादा इकट्ठे होकर के अगर वो बैठेंगे तो उनमें हीट स्ट्रोक ज़्यादा आएंगे कि मुर्गा फड़फड़ा करके हाथों हाथ गर्मी में मर जाएगा, तो आपका ज़्यादा नुकसान होगा। इसलिए फार्म के अंदर हमेशा ध्यान रखें, 1.5 square feet की जगह होनी ही चाहिए।
और एक और बात को लेकर poultry farmer परेशान रहते हैं कि वो फार्म में क्या बिछाएं। तो भाई मैंने आपको बताया था चावल के छिलकों की भूसी बिछा सकते हो या फिर रेत का इस्तेमाल कर सकते हो। गर्मियों के मौसम में बहुत सारे फार्मर रेत का इस्तेमाल करते हैं क्योंकि वो नीचे से ठंडक देता है, वो जल्दी से गर्म नहीं होता। तो आप अपने poultry farm में गर्मियों के मौसम में रेत का इस्तेमाल कर सकते हो अगर आपको चावल के छिलकों की भूसी नहीं मिलती है तो। रेत मुर्गों को ठंडक देगा और आप बहुत ही अच्छी तरह से उसमें मुर्गों को पाल पाओगे। लेकिन भाई हम तो जब से फार्मिंग कर रहे हैं, जितना भी टाइम हो गया हमें मुर्गी पालन करते हुए, हम चावल के छिलकों की भूसी का ही इस्तेमाल करते आ रहे हैं। बस करते इतना है कि गर्मियों में हम कम डालते हैं और सर्दियों में थोड़ी ज़्यादा भूसी डालते हैं। तो आप भी अगर चावल के छिलकों की भूसी से ही फार्मिंग करना चाहते हो तो आप बहुत ही अच्छी तरह से कर पाओगे। लेकिन जिन जिन फार्मर भाइयों को चावल की भूसी नहीं मिल पाती तो वो क्या करें, वो रेत का ही इस्तेमाल कर लें। लेकिन अपने poultry farm से जब वो बैच को बेच देना, उसके बाद रेत की सफाई करने में थोड़ी परेशानी होती है। तो इसलिए ज़्यादातर फार्मर जो फार्मिंग करते हैं ना, वो चावल के छिलकों की भूसी पर ही करते हैं, क्योंकि इसको साफ़ करने में बहुत ज़्यादा आसानी होती है, एकदम poultry farm पूरा साफ़ हो जाता है। लेकिन रेत कहीं ना कहीं फार्म के अंदर रह जाता है, जिसकी वजह से इन्फेक्शन होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, क्योंकि किसी बैच में आपकी ई कोलाई आ गई या फिर सीआरडी आ गई तो बैक्टीरिया जो होंगे वो फार्म के अंदर कहीं ना कहीं रह जाएंगे, क्योंकि poultry farm की सफाई पूरी तरह से नहीं हो पाती। तो इसलिए ज़्यादातर फार्मर रेत का इस्तेमाल करने से बचते हैं। तो भाई मुझे लगता है कि आपको पूरी जानकारी मिल गई होगी। जो भी आपके सवाल थे मैंने कोशिश की आपको इस वीडियो में कवर कर दूं। आप मुझे कमेंट करके बताएं कि मुझसे कुछ छूट गया हो या कुछ आप एक्स्ट्रा जानकारी चाहते हो तो आप नीचे कमेंट करके लिख दीजिएगा मुझे, मैं उसके बारे में वीडियो बना दूंगा या फिर आपको सेपरेटली उस कमेंट का जवाब दे दूंगा। वैसे तो मैं वीडियो बनाने पर ज़्यादा फोकस करता हूं, जिससे दूसरे farmers को भी आपके पूछे गए सवाल का फ़ायदा मिलता है। तो आप मुझे कमेंट ज़रूर करा करें। और हमारा एक और यूट्यूब चैनल है, मैंने नीचे लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन में, आप जाकर के उसको सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं उस चैनल पर लाइव आया करूँगा और सभी farmers के सवाल उस पर पूछा करूँगा और उनको जवाब दिया करूँगा। तो आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है।